हाई गाइस मेरा यूटूब चैनल पर आपका स्वागत है आज मैं ड्रेम 11 में क्रिकेट की टीम देने वाला हूँ जो कार्बन अंधर टी 20 मैच है वारियर्स 11 वासेस लेजेंस 11 के बीच जो मैच है मैं उसे काई टीम देने वाला हूँ तो मेरे साथ यह वीडियो लास तक दे लेजेंस 11 वारियर्स 11 अभी तक 4 मैच खेले है लेजेंस 11 भी 4 मैच खेले है जिन में से वारियर्स 11 दो मैच जीते है और दो मैच हाड़े है और लेजेंस 11 मीरे के लिए 4 मैच खेले है चार मैच ही हाड़े है तो मेरा मानना है यह मैच वारियर्स 11 का जीतने का चंस ज्याद है और लेजेंस 11 का बाफसी करने का उमीद रहेगा यह मैच मिनिमम स्कोर 151 के आसपास रहेगा विकेट कीपर सेक्षन पर यह पर से मेरा मानना है सरन तेजा काफी अच्छा खिलारी है और यह पर से पूर्द भी राज भी काफी अच्छा खिलारी है आप किसी के भी साथ जा सकते हो सरन तेज के एक बार एनलाइसिस देख लेते हैं 46-15-33 यह एनलाइसिस है आप सरन तेज के साथ जा सकते हो क्योंकि ओपिनिंग कर सकता है पित्वी राज भी काफी अच्छा खेल खेल रहा था सेवेंटी टू रान की एक डिविल्मेंट स्कोर पिछले मैच में दिया था 16-29 और एक मैच नहीं खेला था मेरा मानना है पृद्वी राज को अभी तक मेरा टीम में पिक करूंगा फाइनल प्रॉस के बाद आगर चेंज करना पड़ता है तो सरंतिजा के साथ मैं जाऊंगा बैडिंग सेक्शन पर या पर से सी राम जो काफी अच्छा खिलाड़ी है लेकिन उतना अच्छा पर्फॉमेंस नहीं कर पा रहा है दे सकते हो फास्ट मैच 101 उसके बाद 25-25 यह ओपिनिंग करेगा अपने टीम के लिए बादे से 11 के लिए लेकिन उतना खास नहीं खेल पा से ड्वेंगैने उसके बाद धानिक उमार इसको मैं मेरी तीम में पिक करूंगा क्यूंकि पिछले मैच में 60 राण की 11 स्कौर खेले थे हैं तो मैं उनको पिक ऑन उसके बाद किक कर मना लाया को यह ति भी काफी अच्छा खिलारी है, देख सकते हो मिनिमम आपको ये खिलारी 25 के आसपस DM11 को दे सकता है तो मैं उनको मेरे टीम में पिक करूँगा उसके बाद ये अपर से काफी सरे चोईस है जैसे ही अपर से काड़ाशींडे काफी अच्छा खिलारी है देख सकते हो काड़ाश इंडे का यह भी मिलियम फिप्टी टुट्विंटी के आसपास ड्रीमिलेबंस कोड दे सकता है आप काड़ाश इंडे के साथ जा सकते हो मैंने नहीं लिया हूँ क्योंकि लाइन अप के लिए वेट करूंगा उसके बाद ट्राइ करूंगा यह पर से और यह नूड वाश्या लेकिन पिछले मैस में नहीं खेला था यह भी काफी अच्छा खिलाड़ी है फिर यह पर से और लाउंडर का जो सेक्षन आएगा मैं उसको मैं टीम में पिक करूंगा प्रशांत कुमार काफी अच्छा और लाउंडर है वारियर्स के तरब स क्योंकि एक बार देख सकते हो अनलाइसीस यह खिलाड़ी काफी अच्छा खिलाड़ी यह 33 22 87 45 के आसपास डीलेबलेवन स्कोर देता है यह खिलाड़ी मिनिमम आपको 30 to 40 के आसपास डिलेम 11 स्कोर दे सकता है या उसके भी ज्यादा हो सकता है उसके बाद रोफी को मेरे टीम में पिक करूँगा ये रोफी भी काफी अच्छा खेल खेल रहा है मौहमद रोफी देख सकते हो डिलेम 11 स्कोर 52, 32, 6 ऐसा डिलेम 11 स्कोर है 30 to 40 के आसपास डिलेम 11 स्कोर एवरेच मिनिमम दे सकता है और उससे भी ज्यादा हो सकता है उसके बाद मनिश को मेरे टीम में पिक करूँगा उसका डिलेम 11 स्कोर देख सकतो 39, 43, 77 और 35 के आसपास डिलेम 11 स्कोर है ये खिलाडी मिनिमम आपको 40 से 50 के आसपास डिलेम 11 स्कोर दे सकता है काविलियद है उसके बाद आशिश रेडडी को मेरे टीम में पिक किया हो अकनिश आशिश रेडडी उसका डिलेम 11 स्कोर फास्ट मैच में तो काफी अच्छा था 68 उसके बाद 95 उसके बाद पुरा पॉर्फरमेंस डाउन हो गया है 0 13 के आसपास लेकिन ये मेरा मानना ये पिलेड में काविलियद है ये खिलाडी मिनिमम आपको 40 से 50 के आसपास डिलेम 11 स्कोर आशिका मैच दे सकता है या पर से और एक खिलाडी को आप ट्राई कर सकते हो या पर से चरंशाई तेजा इसको आप ट्राई कर सकते हो बॉलिंग सेक्षन पर मेरा फास्ट चोईज रहेगा कार्तिक रमन को या पर से देख सकतो डिलेम 11 स्कोर 20, 57, 48, 256 मिनिमम आपको एक से दो विकेट जटका रहे सकता है हर मैच में उसके बाद होडी स्वांकोर को मेरे टीम में पिक किया ये खिलाडी भी काफी अच्छा 45 में अच नहीं खिला था 60, 75 के आसपास डिलेम 11 स्कोर है मिनिमम ये खिलाडी आपको एक से दो विकेट जटका कर दे सकता है उसके बाद या पर से मैं पिक करूँगा विनोत नाइडू को विनोत नाइडू उनका भी काफी अच्छा पदशन नहीं रहा लेकिन काफी अच्छा खिलाडी है ये भी खिलाडी मिनिमम आपको एक विकेट दिला सकता है उससे बात अपका या पर से आजाई कुमार इसको ट्राइ कर सकते हो ये मिनिमम एक विकेट दे सकता है इसको ट्राइ कर सकते हो तो मैं लाइन आप की उपर निर्वर करूंगा उसके बाद में चेंज कर सकता हूँ कि तेजे स्वी जाओ काफी अच्छा बॉल आ रहे अब उसको भी ट्राइ कर सकते हो मोनोहर को एक बाद ट्राइ कर सकते हो मोनोहर भी काफी अच्छा कि लाड़ी है गाइस यह रहेगा मेरा फाइनल यूटूब चैनल का टीम क्याप्टेन वाइस क्याप्टेन का जो चॉइस है यह पर सब चार गों जो है यह है क्याप्टेन वाइस के प्रिंग दाविदर अज का मैच के लिए मेरा मानना है कैप्टेन वाइस कैप्टेन यह पिंग से अलग अलग से बाटके अब जा सकते हो कैप्टेन वाइस कैप्टेन वाइस यह Allrounder के उपर ही निर्वर करेका आज का पूरा मैच तो मेरा मानना है आप किसी को भी Captain Vice Captain कर सकते हो मेरा मानना है आज Captain Vice Captain का काफी सारे दावीदर रहेगा मनीश मेरा First Captain Vice Captain Choice है मनीश उसके बाद है आशिष रेड़ी सेगेंड सेगेंड चॉइस है आशिष रेड़ी उसके बाद प्रशांद कुमार आप उस पर चॉइस करके जॉइन हो जाओ मेरा मानना अभी जॉइन हो जाओ और Captain Vice Captain मनीश और आशिष रेड़ी को अपने टीम में जरूर पिक करो और Captain Vice Captain में उसको रख दो मैं फाइनल टीम अपडेट कर दूँगा मेरा टेलीग्रम चैनल पर पास मिनीट के अंदर डेडलाइन के तो गाइस आज के लिए मेरा वीडियो यह पड़ी मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए कुछ जानने के लिए जरूर कॉमेंट्स कीजिए मैं कॉमेंट्स कर रिपलाई दूँगा और मेरा वीडियो अच्छा लगे तो सब्सकाइब करें मेरे चैनल को और पास झाल झाल